यहां अमिच छा ने मंत्रियों और सांसदों के परिवारों को टिकिट नहीं देने का फैसला किया तो वहें इंद्रजीत सिंग अपनी बेटी और कृष्ण पाल अपने बेटे के लिए टिकिट मांग रहे हैं सुत्रों के पताबेक दोनो नेताओं ने इस तीफे की पेशकश की है देखे रपार्ट सुना आपने टिक्टो को लेकर हाइ कमान की हुई बैठक में फैसला लिया गया कि सांसदों और मंत्रियों के परिजनों को टिकट नहीं मिलेगा जिसकी चानकारी बैठक में मौजूद रहे प्रदेश अध्यक्ष सुभाश बराला ने दी बैठक केंद्रेग्री मंत्री अमिच शाह की अध्यक्षता में हुई जिसमें अमिच शाह ने साफ तौर से मंत्रियों, सांसदों के परिवार और निगम अध्यक्ष जिला परिश्यदों के चेयर्मैन को टिकट नहीं देने का फैसला लिया हमारे किंद्रिय नितरतों ने काफी समय पहले ये तैख कर लिया था कि प्रवार भणाव अर्देश सकार में मन्तरी विधायक, सांसदों इनके परिवार में से किसी को टिकित नहीं दी जा जाएगी तौरिवार अर्यादान का और फैसला यह पैसला देश वर चाहा है हाई कमान के फैसले के उलट बीजेपी के दो दिगजों ने बीजेपी निर्टित्व की उलढ़नों को बढ़ा दिया है राव इंदरजीत सिंग अपनी बेटी आर्ती राव तो कृष्णपाल गुर्जर अपने बेटे देवेंद्र को टिकट दिलाने के लिए अड़े हुए हैं दोनों केंद्रे राज्यमंत्रियों का साफ कहना है कि अगर पूर्व केंद्रे मंत्री चौधरी बिरेंद्र के परिवार से तीन तीन लोग संसद और वधानसभा में जा सकते हैं तो उनके परिवार का दूसरा सदस टिकट क्यों नहीं पा सकता कुछ दिन पहले चुनाओ को लेकर हुई बैठक में मुद्दे को लेकर तल्क बहस भी हुई प्रदेश में वधानसभा चुनाओ को लेकर काउंटाउन शुरू हो चुका है 29 सितंबर को बीज़पी प्रत्याश्यों के नाम का एलान कर सकती है ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि हाई कमान अपने दो दिगजों के आगे जुकती है या फिर नहीं